हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे न्यू पैटर्न फिलर्स के कुछ रियल बैंकिंग क्वेश्चंस और सेम इसी तरीके के क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं फोर्थ कमिंग बैंकिंग एग्जाम्स में। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप मेरे free blogs examiny dot in website पर ज़रूर पढ़ें और पूरे पूरे इन ब्लॉग्स को पढ़ें, क्योंकि काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने इसमें क्लियर किए हैं एग्जाम्पल सेंटेंसेस के द्वारा, तो इनसे आपको डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को। देखिए, बैंकिंग एग्ज़ाम देने जब आप जाते हैं तो सभी क्वेश्चंस में और सभी सब्जेक्ट्स में आपको इस तरीके से डायरेक्शंस देखने को मिलेंगे, ठीक है, चाहे मैथ्स हो, रीजनिंग हो, क्वांट हो या इंग्लिश हो या करंट अफेयर्स हो, इन डायरेक्शंस को आपको ज़रूर ज़रूर पढ़ना है, इनको बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि एग्जामिनर जो क्वेश्चन देता है वो ट्विस्ट करके देता है, ठीक है। अब ये जो लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चन अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इन क्वेश्चंस को थोड़ा सा ट्विस्ट किया गया है और नए तरीके के ये क्वेश्चंस हैं, नए तरीके से इनको अप्रोच करना है। तो इनको करने के लिए पहले आपको डायरेक्शंस पढ़ना है और डायरेक्शंस को हम पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं क्या दिया है डायरेक्शंस में। In the given sentence a blank is given indicating that something is missing from the given four options A B C and D. A combination of words would fit the blank and thereby making it grammatically and contextually correct. Mark that option as your answer. If all the given combinations fit perfectly, then mark all fit in the answer, and if none of the given option fits, then mark none fits as your answer. Note, each word in the correct combination must independently fit in the blank. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब मैं आपको इस रियल क्वेश्चन में बताता हूं कि यहां पर एक ब्लैंक दिया है और यहां पर चार ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी, चार ऑप्शन दिए हैं। इन ऑप्शंस में कभी-कभी पांच भी आपको दिए जा सकते हैं, कभी-कभी छह भी आपको दिए जा सकते हैं, तो क्वेश्चन को और ज़्यादा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड और ट्रिकी बनाया जा सकता है। अब यहाँ पर एक सेंटेंस दिया है और इस सेंटेंस में यहाँ पर एक ब्लैंक दिया है। इस ब्लैंक में आपको देखना है कि इन चार वर्ड्स में से कौन से दो वर्ड्स सूटेबली यहाँ पर फिट हो सकते हैं, ग्रामेटिकली भी और कॉन्टेक्स्ट वाइज भी। ये दोनों ही पैरामीटर पर सेंटेंस करेक्ट होना चाहिए, उसका कॉन्टेक्स्ट भी सही होना चाहिए और उसकी ग्रामर भी सही होनी चाहिए, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग फिर आपका यहां से कॉम्बिनेशन बनेगा। यदि ये सारे फिट हो सकते हैं तो ऑल फिट आपका आंसर बनेगा, यदि एक भी फिट नहीं हो सकता तो नन फिट, नन फिट्स आपका आंसर बनेगा। यदि दो कोई भी फिट हो सकते हैं तो उसके according C D B C आपका आंसर बनेगा।
अब यहाँ से इस क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं, of all the social institutions the family is the most active and successful in young people. देखिए यहाँ पर सोशल इंस्टीट्यूशंस की बात हो रही है। इंस्टीट्यूशन जब हम बोलते हैं उसका मतलब होता है सोशल कस्टम, सामाजिक परंपरा, ठीक है। फैमिली एक सोशल, सोशल इंस्टीट्यूशन है या सोशल कस्टम है। उसी तरीके से मैरिज एक सोशल इंस्टीट्यूशन है या सोशल कस्टम है। तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि of all the social institutions, जितने भी सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें फैमिली जो है वो सबसे ज़्यादा एक्टिव है और सक्सेसफुल है। किस चीज़ में वो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल और एक्टिव है वो आपको यहाँ पर बताना है। तो इनरोलिंग तो आएगा नहीं, क्योंकि फैमिली यंग पीपल को इनरोल नहीं करती। इनरोल का मतलब तो रजिस्टर करना होता है, जैसे हम किसी साइट पर जाकर रजिस्टर करते हैं या किसी कोर्स में इनरोल हम करते हैं, तो इनरोलिंग वर्ड जो होगा यहाँ पर पूरी तरीके से गलत होगा। अपीलिंग भी नहीं होगा, क्योंकि फैमिली यंग पीपल को अपील नहीं करती है। फैमिली एक इंस्टीट्यूशन है, अपीलिंग तो तब आएगा जब जब कोई अट्रैक्टिव चीज हो जो आपको अपील करे। अपील करना मतलब अट्रैक्ट करना आपको, ठीक है, मेंटली और फिजिकली आपको अपील करना यानी आपको अट्रैक्ट करना। गाइडिंग हो सकता है क्योंकि फैमिली मेंबर्स जो हैं वो यंग लोगों को गाइड करते हैं। आपके मदर फादर होते हैं, आपके पेरेंट्स होते हैं, आपके एल्डर्स होते हैं, वो आपको गाइड करते हैं, ठीक है, वो एक फैमिली का हिस्सा होते हैं और मोटिवेट भी करते हैं। तो गाइडिंग और मोटिवेटिंग सेम वर्ड्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दोनों ही तरीके से, सबसे पहले हम देखते हैं ग्रामर वाइज। देखिए यहाँ पर इन दिया है, इन एक प्रपोजिशन होता है और प्रपोजिशन के बाद हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, जिसको हम इंग्लिश में जेरंड बोलते हैं। जेरंड एक्चुअली एक वर्बल नाउन होती है। क्योंकि प्रपोजिशन नाउन को कंट्रोल करता है, इसलिए इसलिए प्रपोजिशंस के बाद चाहे कोई सा भी प्रपोजिशन हो, चाहे इन हो, चाहे फॉर हो, चाहे ऑफ हो, उसके बाद यहाँ पर हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म ही लगाते हैं। हालांकि इन चारों ही वर्ड्स में वर्ब की आईएनजी फॉर्म दी है, ठीक है, लेकिन चार में से दो वर्ड जो हैं ये ग्रामेटिकली और कंटेक्चुअली करेक्ट हैं, गाइडिंग और मोटिवेटिंग। तो सी और डी यहाँ पर आपका आंसर होगा, यानी आपका आंसर होगा इसमें सेकंड, ठीक है। Of all the social institutions, the family is the most active and successful in guiding young people and in motivating young people. और इनरोलिंग और अपीलिंग नहीं होगा, तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर होगा सी डी। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना। I hope आपको ये समझ में आए होंगे। और सेम इसी तरीके के क्वेश्चन इस समय पूछे जा रहे हैं बैंकिंग में, प्री और मेंस में। मेंस में थोड़े से ज़्यादा लेंदी और ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेंस एग्जाम में आपको टाइम ज़्यादा मिलता है। एक मिनट के आसपास आपको टाइम मिलता है एक क्वेश्चन करने के लिए, और एक मिनट यानी सिक्सटी सेकेंड्स काफ़ी ज़्यादा टाइम होता है। इस टाइम में आप आराम से मेंस एग्जाम में, प्री एग्जाम्स में क्वेश्चंस को आप कर सकते हैं। तो बैंकिंग एग्जाम्स में मेंस है आपका कॉन्सेप्ट, और सेकंड नंबर पर आप रख सकते हैं प्रैक्टिस को, कॉन्सेप्ट और प्रैक्टिस। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं और यहाँ पर काफ़ी सारे वर्ड मीनिंग्स भी मैं आपको बताऊंगा। फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर सर्व्स, देखिए फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर यहाँ पर क्या है, एक नाउन है।
सर्विस सेक्टर, कौन सा service sector? Financial service sector, ठीक है। सेक्टर यहाँ पर एक्चुअली नाउन है, सर्विस और फाइनेंशियल यहाँ पर एडजेक्टिव है, यानी एक नाउन को दो एडजेक्टिव मॉडिफाई कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यह सही है, यहाँ पर यह गलत नहीं है। इसका मतलब, इसका सीधा सा मतलब यह है कि एक कोई भी ऑब्जेक्ट है, एक कोई भी नाउन है जिसके अंदर दो क्वालिटीज हैं, और ऐसा हो सकता है एक व्यक्ति या वस्तु के अंदर एक, दो, दस, बीस, पचास क्वालिटीज हो सकती हैं। तो एक चीज के अंदर यदि दो क्वालिटीज हैं तो दो एडजेक्टिव आप लगा सकते हैं, दस एडजेक्टिव भी आप लगा सकते हैं। तो सेक्टर कैसा है? सेक्टर ये सर्विस सेक्टर है, और सर्विस सेक्टर में भी कौन सा है? फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर है, यानी फाइनेंशियल और सर्विस यहां पर एडजेक्टिव है, सेक्टर यहां पर नाउन है, ठीक है। तो ये पूरा हुआ सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद हम क्या लगाते हैं? सब्जेक्ट के बाद हम लगाते हैं वर्ब। तो ये हुआ सर्व हुआ वर्ब, ठीक है। इसमें एस भी लगेगा, यहां पर ये मिसप्रिंट है, इसमें एस भी लगेगा। Financial service sector serves as a strong source of growth for the economy as beyond the GDP that it generates it also. यहां पर यह बात हो रही है कि फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर जो है, जैसे बैंकिंग हुआ, इंश्योरेंस हुआ, म्यूचुअल फंड हुआ, ये जीडीपी को तो इंप्रूव करता ही है, जीडीपी को तो प्रमोट करता ही है, ये दूसरे बिजनेसेस को भी प्रमोट करता है, ठीक है। GDP that it generates it also growth of other businesses in the economy. क्योंकि फाइनेंशियल सेक्टर अगर नहीं होगा तो कैसे आपको लोन मिलेगा, कैसे आप बिजनेस करेंगे, कैसे आप इंडस्ट्री डालेंगे। तो दूसरे जो बिजनेसेस हैं उसमें भी फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर जो है वो सपोर्ट करता है। तो इट ऑल्सो के आगे यहाँ पर आपको नंबर वन देखिए, ग्रामर के हिसाब से यहाँ पर चूंकि इट जो है ये सिंगुलर है, तो यहाँ पर आपको एक वर्ब चाहिए और वर्ब ऐसी चाहिए जिसमें एस लगा हो, यानी सिंगुलर वर्ब आपको चाहिए। तो ये तो बिल्कुल बेसिक ग्रामर है, ठीक है। तो यहां पर देखिए, यहां पर सस्टेन में भी एस लगा हुआ है, ओपन में भी एस लगा हुआ है, एक्सपीडाइट में भी एस लगा है और प्रमोट में भी एस लगा है। यानो, यानी कि ग्रामर के हिसाब से ये चारों ही ऑप्शन इसमें आ सकते हैं। अब हम देखते हैं इसका कॉन्टेक्स्ट, क्या कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से ये चारों वर्ड सही हैं? Financial service sector serves as a strong source of growth for the economy as beyond the GDP that it generates, it also sustains growth of other businesses in the economy. Sustains word यहां पर बिल्कुल सही है। सस्टेन का मतलब होता है सपोर्ट करना, तो ये दूसरे बिजनेसेस को भी सपोर्ट करता है जो कि सही है। फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर जीडीपी को बढ़ाने के अलावा दूसरे सर्विस सेक्टर को भी, दूसरे बिजनेसेस को भी सपोर्ट करता है जो कि सही है, ठीक है। Opens door for the growth of other businesses, ये बिल्कुल सही है कि फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर जो दूसरे बिजनेसेस की ग्रोथ है, दूसरे बिजनेस की जो इकोनॉमी है उसके लिए भी दरवाजे खोलता है। Opens doors for, for the growth of other businesses in the economy, ये भी सही है। एक्सपीडाइट्स का मतलब होता है तेजी, स्पीड अप करना किसी प्रोसेस को। It also expedites growth of other business.
क्योंकि दूसरे बिजनेसेस हैं और आपको उस बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए पैसा चाहिए, पैसा करने, पैसा चाहिए मतलब लोन चाहिए, लोन कहाँ से मिलेगा आपको? फाइनेंशियल सेक्टर से मिलेगा। तो इसलिए दूसरे बिजनेस को ग्रोथ करने में भी फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर जो है वो आपका मदद करता है और प्रमोट भी सही है, प्रमोट करता है ग्रोथ को। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में ये चारों वर्ड्स आ सकते हैं, चारों वर्ड्स यहाँ पर सूटेबली फिट हो सकते हैं और इंडिपेंडेंटली भी फिट हो सकते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन में आपका आंसर होगा ऑल फिट्स। ठीक है, ऑल फिट यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। और ये जो क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर, ये IBPS SO के रियल क्वेश्चंस हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं एक्सपीडाइट का क्या मतलब होता है। एक्सपीडाइट का मतलब होता है स्पीड अप करना, किसी चीज को हासिल करना, तेज करना उसको। To speed up the progress of something, to hasten something, ठीक है, to expedite shipment, to accomplish promptly, मतलब किसी चीज में तेजी लाना या किसी चीज को तेजी से करना। एक्सपीडाइट वंस ड्यूटी, ये एक्सपीडाइट के मतलब होते हैं। सस्टेन के कई मतलब होते हैं, सस्टेन के चार मतलब होते हैं और चारों मीनिंग मैंने एग्जाम्पल सेंटेंस के द्वारा यहां पर आपको एक्सप्लेन किए हैं। एक इसका मीनिंग होता है स्ट्रेंथन और सपोर्ट फिजिकली और मेंटली, किसी चीज को फिजिकली और मेंटली सपोर्ट करना। They thought, this thought had sustained him throughout the years, इस थॉट ने उसको सपोर्ट किया या सस्टेन किया, ठीक है। और अंडरगो और suffer some unpleasant specially an injury, जब इंजरी लग जाती है, किसी के किसी का कोई दुर्घटना हो जाती है, चोट लग जाती है, तो उसके लिए हम सस्टेन्ड वर्ड का यूज करते हैं। सस्टेन का मतलब होता है सफर करना या उस चीज से गुजरना। जैसे यहां पर लिखा है अंडरगो और सफर, अंडरगो और suffer. He sustained severe head injuries, उसके सिर में काफी सीवियर इंजरीज लगी थी, उसने उस चीज को सफर किया था। तो इस इस सेंस में भी यूज होता है, इस सेंस में भी यूज होता है सस्टेन का मतलब। सस्टेन का एक मतलब होता है टू कॉज और allow something to continue for a period of time, किसी चीज को कंटिन्यू करना। The the economy looked set, the economy looks set to sustain its growth into next year, मतलब इकोनॉमी को देख के ऐसा लगता है कि ये अपनी ग्रोथ को सस्टेन करेगा, कंटिन्यू करेगा उस चीज को, ठीक है। He seems to find it difficult to sustain relationship with women, ठीक है। <coughs> रिलेशनशिप को सपोर्ट करना या उसको सस्टेन करना या उसको कंटिन्यू करना, इस सेंस में भी इसका यूज होता है। और कोर्ट में आपने देखा होगा कि परमिशन ग्रांटेड या परमिशन सस्टेन्ड, तो सस्टेन्ड का मतलब होता है एक्सेप्टेड। ऑब्जेक्शन सस्टेन्ड मतलब ऑब्जेक्शन जो है उसको मान लिया गया है, उसको एक्सेप्ट कर लिया गया है, तो इसको भी हम यहाँ पर सस्टेन वर्ड का यूज करते हैं। तो इस तरीके से सस्टेन वर्ड को हम यूज करते हैं। देखिए बैंकिंग एग्जाम में आपको इंग्लिश की बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी चेक की जाती है, आपको इंग्लिश को किस तरीके से अप्लाई किया जाता है, इंग्लिश को किस तरीके से यूज किया जाता है, इंग्लिश को किस तरीके से समझा जाता है, इंग्लिश किस तरीके से काम करती है, ये सारे प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स आपके चेक किए जाते हैं। आपकी थ्योरेटिकल नॉलेज वहाँ पर चेक नहीं की जाती, ठीक है। तो सस्टेन के मैंने चारों वर्ड्स, चारों वर्ड मीनिंग आपको बताया, एक्सपीडाइट का मीनिंग बताया, और इसमें आंसर होगा आपका ऑल फिट। और ऑल फिट कैसे होगा ये मैंने यहाँ पर इस सेंटेंस के थ्रू आपको बताया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। It is a well known fact that the rise in GDP, the reinvestment of that wealth into societal improvement is not always a norm. अब देखिए, आपको यदि थोड़ी सी ग्रामर आती है तो आप इस सेंटेंस को कर सकते हैं। It is a well known fact that, that देखिए इन स्पाइट इसलिए नहीं आएगा क्योंकि इन स्पाइट के साथ हम ऑफ लगाते हैं। इन स्पाइट, स्पाइट में इन और ऑफ का होना जरूरी है, और इन स्पाइट ऑफ का इक्विवेलेंट होता है डिस्पाइट, यानी डिस्पाइट इसमें आ सकता है, ठीक है। और डिस्पाइट का इक्विवेलेंट होता है इवन विद, यानी डिस्पाइट और इवन विद का मीनिंग एक ही होता है। इसके बावजूद, इसको हटा के भी, ठीक है, तो डिस्पाइट और इवन विद का मीनिंग एक ही होता है। अब देखिए इसमें हम लगा के यहां पर देखते हैं, it is a well known fact that despite the rise in GDP, GDP में राइज के बावजूद the reinvestment of that wealth into societal improvement is not always a norm. यदि कोई चीज जीडीपी में राइज करती है, जीडीपी को आगे बढ़ाती है, तो रीइन्वेस्टमेंट ऑफ दैट वेल्थ, ठीक है, is into societal improvement is not always a norm. यदि किसी चीज की वजह से जीडीपी बढ़ता है तो उसको रीइन्वेस्ट किया जाए सोशल इंप्रूवमेंट के लिए जरूरी नहीं है। ये इसका मोटा मोटा मतलब निकल रहा है। और यहां पर यदि आप डिस्पाइट लगाएं और इवन विथ लगाएं, it is a well known fact that even with the rise in GDP the reinvestment of that wealth into societal improvement is not always a norm. तो इवन विथ से और डिस्पाइट से दोनों से ही ये सेंटेंस सही बन रहा है। आ, ठीक है, तो यहां पर आपका आंसर होगा बी और सी। बी और सी इसमें सही फिट हो रहे हैं, तो आपका आंसर होगा इसमें थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the right paper work goes a way. देखिए एक इडियम होता है goes a long way. Goes a long way का मतलब है किसी चीज का किसी चीज के लिए काफी ज्यादा इफेक्टिव होना। ठीक है, जैसे hard work goes a long way in getting success, किसी चीज का सक्सेस, किसी चीज का इफेक्टिव होना किसी चीज को अचीव करने में, तो गो गोज अ लॉन्ग वे एक इडियम है एक्चुअली। ठीक है, और लॉन्ग इसमें दिया नहीं है, देखिए लॉन्ग इसमें दिया नहीं है, इसलिए इसमें आपका आंसर होगा नन फिट्स, क्योंकि आप गोज अ हाईवे नहीं बोल सकते, गोज अ फर्दर वे नहीं बोल सकते।
क्योंकि ये एक इडियम है इसलिए ये इडियम जो रहते हैं वो फिक्स रहते हैं, इसमें आप वर्ड्स में बीच में चेंज नहीं कर सकते। और यहाँ पर गोज क्यों आया है? गोज इसलिए आया है क्योंकि पेपर वर्क यहाँ पर जो है वो एक नाउन है, किसी चीज का नाम है, और ये सिंगुलर है। पेपर वर्क सिंगुलर है, पेपर वर्क नाउन है, और राइट क्या है? राइट एक एडजेक्टिव है। कौन सा paper work? Right paper work. चूंकि एक पर्टिकुलर पेपर वर्क की बात कर रहे हैं इसलिए यहाँ पर हमने एक डेफिनेट आर्टिकल दा का प्रयोग किया है, द राइट पेपर वर्क। और राइट पेपर वर्क जो है ये अपने आप में एक नाउन है। गोज, इसलिए इसमें गोज बोला गया है क्योंकि ये सिंगुलर नाउन है, इसलिए इसको गोज बोला गया है, ठीक है। गोज अ लॉन्ग वे एक इडियम होता है और यहाँ पर केवल और केवल लॉन्ग ही आ सकता है, लॉन्ग इसमें दिया नहीं है, तो इसलिए नन फिट्स आपका आंसर होगा, आपका आंसर होगा फाइव, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को मैंने ग्रामेटिकल नॉलेज के बेस पर किया, भले ही इसका मीनिंग आपको नहीं पता हो, लेकिन कुछ सेंटेंसेस को आप ग्रामेटिकल नॉलेज के बेस पर आप कर सकते हैं, भले ही आपको उस पर्टिकुलर सेंटेंस का मीनिंग ना पता हो, लेकिन इसका मीनिंग हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए the right paper work goes a long way in getting your money to those you love. इसका ये सेंटेंस एक्चुअली इंश्योरेंस से रिलेटेड है और इसमें इसका मतलब ये निकल रहा है कि जैसे आपका कोई इंश्योरेंस पॉलिसी है और उसमें यदि आप सही तरीके से पेपर वर्क करते हैं तो उसका जो क्लेम है आपकी डेथ के बाद वो आपके बच्चों को या आपके नॉमिनीज को मिल जाता है, ठीक है। The right paper work goes a long way, मतलब यदि सही तरीके से पेपर वर्क करते हैं तो ये एक अच्छी चीज़ हो सकती है, ये एक इफेक्टिव चीज़ हो सकती है आपका पैसा आपके बच्चों को दिलवाने के लिए, ठीक है। Getting your money to those you love, those you love मतलब आपके जो नॉमिनीज हैं, आपके जो बच्चे हैं, ठीक है। तो ये इसका मीनिंग एक्चुअली निकल रहा है। तो यहां पर इसका मीनिंग हमने डिस्कस किया और इसका आंसर होगा none fits. Question number five हम देखते हैं, flourishing uh flourishing is a multi faceted word but in short it means having a lot of mental and emotional. अब देखिए इस क्वेश्चन को मैं पहले आपको ग्रामर से करके बताऊंगा, फिर मैं आपको कॉन्टेक्स्ट से करके बताऊंगा। देखिए मेंटल एंड इमोशनल क्या है, इमोशनल क्या होता है, इमोशनल इमोशनल के आगे आप क्या लगाएंगे, मेंटल के आगे मेंटल बिहेवियर या मेंटल स्टेटस, इस तरह से बोल सकते हैं, ठीक है। Mental situation, mental status, mental condition आप बोल सकते हैं, इमोशनल कंडीशन भी बोल सकते हैं। तो कंडीशन यदि आप यहाँ पर लगाते हैं तो कंडीशन क्या होगा, कंडीशन एक नाउन होगी, यानी मेंटल और इमोशनल जो है ये एडजेक्टिव है, ठीक है। मेंटल और इमोशनल क्या है, एडजेक्टिव है, और यहां पर आपको क्या चाहिए, नाउन चाहिए। अब इन चारों वर्ड्स में से आपको नाउन ढूंढना है। फुलफिल नाउन नहीं है क्योंकि फुलफिल तो वर्ब है। कंटेंटमेंट का मतलब होता है संतोष, सेटिस्फैक्शन, तो ये एक नाउन है, ये नाउन नहीं है।
इनरिच्ड एक एडजेक्टिव है। इनरिच्ड मतलब अच्छा या क्वालिटी वाला या कई तरीके से इस, इस वर्ड का यूज करते हैं। सुपीरियर भी बोल सकते हैं हम इसको। तो इनरिच्ड एक एडजेक्टिव है, वेलबींग एक नाउन है। तो यदि ग्रामर के हिसाब से आप देखें तो यहाँ पर कंटेंटमेंट और वेलबींग, कंटेंटमेंट का मतलब होता है सेटिस्फेक्शन या संतोष, और वेलबींग का मतलब होता है आपका हाल चाल, ठीक है, आपका, आपकी, आपकी फिजिकल मेंटल स्थिति, उसको हम बोलते हैं वेलबींग। तो कंटेंटमेंट और वेलबींग यानी बी और डी यहाँ पर आ सकते हैं। बी डी आपका इसमें आंसर होगा, यानी आपका आंसर होगा इसमें फर्स्ट। तो ये तो मैंने ग्रामर के हिसाब से किया, और यदि कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से देखें तो वैसे भी ये सही निकलेगा। Flourishing is a multifaceted word. Flourishing का मतलब होता है तेजी से आगे बढ़ना, उभरना, तरक्की करना, उसको बोल-, बोलते हैं। जैसे, जैसे फ्लरिशिंग बिजनेस हम बोलते हैं, आगे बढ़ता हुआ बिजनेस, फ्लरिशिंग बिजनेस, ठीक है। तो flourishing is a multifaceted word but in short it means having a lot of mental and emotional satisfaction. ये बात सही है कि इसका सिंपल सा मतलब होता है कि हालांकि इसके कई मीनिंग निकलते हैं, मल्टीफैसेटेड मतलब कई मीनिंग निकलते हैं, लेकिन इन short इसका मतलब होता है मेंटल और इमोशनल सेटिस्फैक्शन, और सेटिस्फैक्शन का इक्विवेलेंट है कंटेंटमेंट और वेलबींग, इसलिए बी डी इसमें आपका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से क्वेश्चंस को आपको ग्रामेटिकली भी सही करना है और कॉन्टेक्चुअली भी सही करना है। और आई होप आपको ये, ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा, इसकी मदद से आपको हेल्प मिलेगी। और बैंकिंग एग्जाम में देखिए आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। यदि आप प्रैक्टिस करते हैं, सही तरीके से तैयारी करते हैं तो बैंकिंग एग्जाम को आप निकाल सकते हैं, ठीक है। यदि आप रटते हैं, चीज़ों को समझते नहीं हैं तो बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि बैंकिंग एग्जाम में आपके जो ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स हैं वो चेक किए जाते हैं, इंग्लिश किस तरीके से काम करती है वो सारी चीज़ें चेक की जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या बताया कि नाउ, मैंने आपको बताया कि एडजेक्टिव कौन सा है, नाउन कौन सा है। यदि, यदि एडजेक्टिव है तो उसके बाद आपको नाउन चाहिए। इस तरीके से आपको एनालिटिकल तरीके से स्टडी करना है, ठीक है। तो ये एक सही तरीका है। तो इस वीडियो क्लास में मैंने केवल पांच क्वेश्चन लिए हैं और आई होप आपको ये सारे एक्सप्लेनेशंस, अ, क्वेश्चंस के सारे अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। आपका कोई भी फीडबैक है, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है तो इन नंबर्स पर और इन ईमेल आईडी पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और मेरे आप ब्लॉग्स जरूर देखें। ब्लॉग करने के लिए आपको लॉगिन या साइन अप करने की ज़रूरत नहीं है, केवल आपको एग्जामिनी डॉट इन वेबसाइट पर जाना है और वहाँ पर आप ब्लॉग सेक्शन में सारे ब्लॉग्स पढ़ सकते हैं। सारे ब्लॉग्स को पूरा पूरा आप पढ़ें, काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स उसमें मैंने एक्सप्लेन किए हैं और उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.